om shanti आज पाँच अप्रैल है। आज सुनते हैं मीठे प्यारे बाबा की साकार मुरली के मुख्य आठ पॉइंट्स। तो पहला पॉइंट है, बाबा ने आज कहा कि दो प्रकार की दिल की महसूसता होती है। पहली है अपनी कमजोरी के प्रति महसूसता और दूसरा है कोई भी परिस्थिति को महसूस करना, उसको जानना, उसका कारण निकालना और उससे आगे बढ़ना। बाबा ने कहा कि ये दो प्रकार की महसूसता यदि आत्मा सही समय पर कर लेती है तो क्या होता है, दिलाराम बाप की आशीर्वाद की आत्मा पात्र बन जाती है और स्व परिवर्तन बहुत सहज गति से हो जाता है। तो पहली जो महसूसता की बात की वो है अपनी कमजोरी की महसूसता। बाबा ने कल भी मुरली में कहा कि हमें अपनी कमी को महसूस कर लेना चाहिए, मान लेना चाहिए, स्वीकार कर लेना चाहिए। यदि हम अपनी कमी को स्वीकार कर लेते हैं तो फिर वो कमी अपने आप निकल जाती है, बाबा हमारे में ताकत भर देते हैं। तो एक तो ये महसूसता की शक्ति है जिसके द्वारा हम अपनी कमी को ख़त्म करके दिलाराम बाप की आशीर्वाद का पात्र बन सकते हैं। और दूसरी बात है कि जो भी परिस्थितियां हमारे जीवन में आती हैं, जिन जिन कारणों से आती हैं, उन कारणों को जानना और उन कारणों को समाप्त करने की युक्ति ढूंढना, परिस्थितियों को पेपर समझना, पेपर समझ के हर परिस्थिति को पार करना, पास करना और स्वयं को श्रेष्ठ स्थिति में टिकाए रखना, है ना। तो ये हो गया, परिस्थिति को महसूस किया, उसको जाना, उसको परखा, पेपर समझ के उसको पास किया, अपनी स्वस्थिति में टिक करके। तो इससे क्या होगा, हम विजयी आत्मा बन जाएंगे और दिलाराम बाप की आशीर्वाद के पात्र बन जाएंगे। ठीक है, तो ये दो प्रकार की महसूसता का विशेष हम ध्यान रखेंगे। और दूसरा पॉइंट है, बाबा कहते कि वारिस कौन है, वारिस क्वालिटी क्या है। बाबा कई बार मुरलियों में कहते ना कि तुम बच्चे मेरे वारिस हो, मैं तुमको वारिस बनाता हूँ। तो वारिस आत्मा जो होगी उसकी क्वालिटी क्या होगी? तो क्या क्वालिटी हो सकती है? क्वालिटी तो बहुत सारी हैं उनकी, लेकिन आज एक की बात बाबा बता रहे हैं, वो है एवर रेडी।
वो हर कार्य में एवर रेडी होगा, हर समय बाबा के आगे हाजिरा हजूर होकर रहेगा। कोई भी एक्सक्यूज़ नहीं उसके पास होंगी कि ये कारण है, वो कारण है, ये कारण से मैं ये काम नहीं कर सका, इसलिए नहीं कर सका, इस समय पर नहीं कर सका, नहीं। वारिस क्वालिटी माना एवर रेडी, जो बाबा ने कहा वैसा ही उसको करना है, उसमें कोई बहानेबाजी नहीं है। तो हम स्वयं को देखेंगे कि हम इस क्वालिटी कितना बने हैं। तीसरा पॉइंट है, बाबा कहते मैं हूँ क्षमा और तुम बच्चे हो परवाने, तो तुम मुझ क्षमा पर जीते जी मरने के लिए आए हो। ठीक है, तो सबको क्या करना है, बाबा पर जीते जी मर जाना है। सिर्फ फेरी पहन करके चले नहीं जाना है। फेरी पहन कर चले जाना माना कुछ समय आए, थोड़ा ज्ञान योग किया है ना, थोड़ा अच्छा अच्छा लगा, फिर उसके बाद दुनिया अच्छी लगी तो उसकी तरफ चले गए, तो वो सच्चे परवाने नहीं हैं। सच्चे परवाने कौन? जो क्षमा पर फिदा हो जाए, जल मरे, है ना। तो हम कौन है? सभी सच्चे परवाने हैं, बाबा पर फिदा होने वाले हैं, फेरी पहनकर जाने वाले नहीं है। चाहे कोई भी परिस्थितियां आए, चाहे माया कितना भी विघ्न ले, दुनिया एक साइड भी हो जाए, लेकिन फिर भी हम बाबा के ही रहेंगे, चाहे माया कितना भी परीक्षा ले। चौथा पॉइंट है, बाबा कहते मीठे मीठे बच्चे तुम बाप के साथ नजर लगाओ, माना अपने को आत्मा समझ करके मुझे याद करो। तो सर्विस भी करो, बाबा की सेवा भी करो, याद भी करो। तो बाबा कहते मैं तुम्हारे अंदर बल भरता रहूंगा, तुम नजर से निहाल होते जाएंगे और तुम क्या बन जाएंगे, राजाओं का राजा बन जाएंगे। इसलिए और संग तोड़ो, एक संग जोड़ो, मुझ एक निराकार बाप को ही बस याद करना है। पांचवा पॉइंट है, बाबा कहते कि मैं आकर के तुम बच्चों को अपना परिचय देता हूँ। तो ये भी नज़र से निहाल करना ही होता है। बाप को बच्चे जान जाते हैं तो बाबा कहते बाप कितना भोलानाथ है, बाप को भोलानाथ भी कहते हैं। लेकिन भक्ति मार्ग में भोलानाथ किसको कह देते हैं? शंकर जी को कह देते हैं। तो कहते हैं कि शंकर जी ने आंख खोली तो विनाश हो गया। बाबा कहते ऐसे नहीं हो सकता, शंकर जी आंख खोले विनाश हो जाए तो उनके ऊपर पाप चढ़ जाए। तो बाबा कहते ना मैं ही कभी ऐसे डायरेक्शन देता हूँ, किस तरह से विनाश हो। विनाश तो ऑटोमेटिक होना ही है और ये साइंस के साधनों द्वारा होना है। बाबा कहते साइंस वालों को भी अंदर में जैसे प्रेरणा आती है तो बॉम्ब्स आदि बनाते हैं तो जैसे कि वो बंधे होते हैं प्रेरणा के हिसाब से चीज़ें बनाने के लिए, और उसी से फिर बाबा कहते विनाश हो जाता है, है ना। तो ये भी ड्रामा में उन आत्माओं का पार्ट है। छठा पॉइंट है, बाबा कहते कि तुम बच्चे बाप के पास आते हो, बेहद का बाप तुमको वंडरफुल पढ़ाई पढ़ाते हैं, ऐसी वंडरफुल पढ़ाई पढ़ाते हैं जो तुमने कभी जन्म जन्मांतर नहीं पढ़ी है। सारी पढ़ाइयों से ऊंच पढ़ाई पढ़ाते हैं बाबा। बाबा कहते तुमने जो आज तक पढ़ाइयाँ पढ़ी तो पढ़ाइयाँ पढ़ते पढ़ते रात पड़ गई, माना कलयुग आ गया। तो बाबा जो पढ़ाई पढ़ाते हैं तो इस पढ़ाई को पढ़ा करके दिन में ले जाते हैं, माना सतयुग में ले जाते हैं, स्वर्ग में ले जाते हैं। तो बाबा कहते देखो दोनों पढ़ाइयों में कितना अंतर है। और इस पढ़ाई से आत्मा पवित्र बन जाती है, शरीर भी पवित्र बन जाता है, तो आत्मा 24 कैरेट प्योर बन जाती है, ठीक है। और आत्मा की पूरी ज्योति जग जाती है और तुम आत्माएं स्वर्ग में जाकर ऊंच पद पाती हो। सातवां पॉइंट है, आज बाबा ने समझाया कि नजर से निहाल किंदा स्वामी सतगुरु का अर्थ क्या है। जैसे भक्ति में गायन आता है ना, तो बाबा उसका अर्थ समझाते हैं कि नजर से निहाल माना क्या। नजर से निहाल माना बाबा आकर के आत्मा को तीसरी आंख देते हैं, ज्ञान का नेत्र देते हैं, क्योंकि बाबा है सुप्रीम गुरु, सुप्रीम टीचर, सुप्रीम शिक्षक। तो बाबा हमारी तीसरी आंख खोलते हैं। इन नैनों की बात नहीं है, दो नैन सबको है, लेकिन तीसरा नेत्र खोलते हैं, माना आत्मिक दृष्टि वृत्ति बना देते हैं ज्ञान वाली। तो जब हमारी आत्मिक दृष्टि बन जाती है और हम आत्मा बन करके मीठे प्यारे बाबा को याद करते हैं, उनसे दृष्टि लेते हैं, तो हम सारे विकारों से मुक्त हो जाते हैं। आत्मा एकदम शुद्ध पावन पवित्र बन जाती है। उसके ऊपर जो जन्म जन्मांतर की मैल चढ़ी हुई है वो सारी मैल खत्म हो जाती है, क्योंकि बाबा क्या है, सुप्रीम स्वामी है, सुप्रीम सतगुरु है, जो नज़र से हमको निहाल करते हैं। तभी तो भक्ति में गुरुओं के लिए देहधारी गुरुओं के लिए बात बनाई है कि उनकी नज़र पड़ जाए तो हम निहाल हो जाएंगे। तो वास्तव में निहाल होने की बात यह है कि जब भगवान पिता बनकर के आते हैं, सतगुरु बनकर आते हैं और हम आत्माओं को भी आत्मिक दृष्टि देते हैं, ज्ञान देते हैं और हमें पावन बनाते हैं दृष्टि दे करके, अपनी नज़रों से निहाल करते हैं और हम आत्मा निहाल हो जाती है, माला माल हो जाती है, स्वच्छ हो जाती है, पवित्र बन जाती है। ठीक है। और आठवां पॉइंट है, बाबा ने कहा बच्चे तुमको तीसरी आंख मिली है, बाप ने तुमको नज़र से निहाल कर दिया है, इसलिए देही अभिमानी बनो। जो तुम्हारे अंदर जन्म जन्मांतर का देह भान भरा पड़ा है उसको खत्म करो। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, मैं तुमको कोई तकलीफ नहीं देता हूँ, है ना। बाबा कहते तकलीफ तो तुमने बहुत सहन की, अब तुम्हें तकलीफ नहीं देता हूँ। अब मैं आत्मा को दृष्टि देता हूँ, निहाल करता हूँ। जो आत्मा बेहाल हो गई थी, माना कंगाल बन गई थी, तो बाबा निहाल करते हैं, माना उसको पावन बनाते हैं। इसलिए बाबा कहते देही अभिमानी बनो। ठीक है, ओम शांति।